आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। आज मैं आपके लिए एक ऐसा फेस मास्क लाई हूँ जो आपकी स्किन को इंस्टेंट ग्लो देगा, स्किन को टाइट करेगा, ब्राइट करेगा। कई बार ऐसा होता है कि हम लोगों के पास टाइम नहीं होता है और हम लोग अपनी स्किन की केयर नहीं कर पाते हैं, मतलब डेली नहीं कर पाते हैं और एकदम से कहीं शादी पार्टी फ़ंक्शन में जाना होता है और चेहरा अपने आप ही बहुत ज्यादा डल डल सा लगता है। मेरा भी लगता है, कई बार मुझको भी थकान सी हो जाती है और चेहरा डल डल सा लगने लगता है। तो ये प्रॉब्लम अगर आपके पास भी है तो इसका चुटकियों में सोल्यूशन है ये फेस मास्क। ये फेस मास्क आपको इंस्टेंट ग्लो तो देगा ही, साथ ही आपके फाइन लाइन्स रिंकल्स को भी कंट्रोल करता है। यानी अगर आपके फाइन लाइन्स रिंकल्स पड़ने शुरू हो गए हैं तो आप वीक में इसको दो बार लगाओ, इसके आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं। इसको हर एज के लोग भी लगा सकते हैं और मेल फीमेल दोनों लगा सकते हैं। मैं अपने जो डीआईवाई बताती हूँ मेल फीमेल दोनों के लिए बताती हूँ। भैया देखो स्किन तो सबकी सुंदर सुंदर होनी चाहिए ना, तो मैं दोनों के लिए बताती हूँ, इसको दोनों ही यूज कर सकते हैं। और हाँ, आपको जो ये फेस मास्क बताऊँगी, जब ये फेस मास्क आपको लगाना है तो आपको बातचीत नहीं करनी है। ये मैं अपने हर वीडियो में कहती हूँ कि जब भी कोई आप मास्क वगैरह लगाते हो तो आपको बातचीत नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वो क्या करता है, आपकी स्किन को करता है टाइट, और जब आपकी स्किन टाइट होने लगती है तो खींचने लगती है। उसी समय अगर आप बात करते हो तो उसके इफेक्ट दूसरे पड़ जाते हैं, यानी कि स्किन लूज होने लगती है। तो जब भी आप कोई फेस पैक लगाओ, मास्क लगाओ, तो आप आराम करो, घर का काम कुछ भी कर सकते हो, लेकिन आपको बातचीत यानी कि फेस पे अपना जोर नहीं देना होता, यानी बात नहीं करनी होती है। ये फेस पैक आपकी स्किन को टाइट करेगा, ब्राइट करेगा, ग्लो देगा और आपके गाल लटक आए हैं तो गालों को उठाएगा। फाइन लाइन रिंकल्स ना, जैसे आंख के नीचे है, यहाँ पर है, तो जो आपकी फाइन लाइन रिंकल्स हैं धीरे धीरे कंट्रोल में कर देता है, धीरे धीरे खत्म होने लगती है। तो आप इसको जरूर ट्राई करिएगा और कि ये काफी काफी अच्छा है। मैं जब इसको लगाती हूँ तो मेरी स्किन भी बहुत ज्यादा ग्लोई, टाइट सी, ब्राइट सी हो जाती है और लगता है स्किन ना काफी टाइट टाइट सी हो गई है। ये फेस मास्क वैसे तो आप डेली भी लगा सकते हो, लेकिन अगर आप डेली नहीं लगा सकते हो तो वीक में आप दो बार यूज करो। कि अभी विंटर्स शुरू होने वाले हैं और विंटर्स में स्किन ना बहुत ज्यादा ड्राई ड्राई सी हो जाती है, खिंची खिंची सी लगती है, इसके कारण फाइन लाइन्स रिंकल्स ज्यादा दिखने लगते हैं। तो विंटर्स के लिए ये फेस मास्क तो बहुत ही रामबाण है, आप इसको जरूर ट्राई करिएगा। तो चलो अब मैं आपको बताती हूँ ये फेस मास्क आपको कैसे बनाना है और इसको आपको कैसे अप्लाई करना है। Let's start. तो इस फेस मास्क को बनाने के लिए हमको चाहिए, सबसे पहली जो चीज चाहिए वो चाहिए एग। एग अगर आप नहीं खाते हो तो थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है, लेकिन अगर आप नहीं भी खाते हो तो फेस पे तो लगा ही सकते हो। एग वाली काफी ज्यादा क्रीमें मार्केट में आती हैं और वो हम लोग लगा लेते हैं, लेकिन इस तरह से एग देख करके लगता है ना कि क्यों लगाएँ, कैसे लगाएँ, लेकिन कोई बात नहीं, आप इसको दवा समझ के लगा सकते हो। ये एग जो है आपकी स्किन को बहुत ही ज्यादा फायदा करता है, स्किन को टाइट करता है, ब्राइट करता है, फाइन लाइन्स रिंकल्स को दूर करता है, बहुत ही ज्यादा इसके फायदे हैं गाइस। तो एग लेंगे हम, एग का थोड़ा सा ही पार्ट लेंगे, यानी येलो वाला पार्ट लेंगे।
तो आपको येलो वाला पार्ट्स एक ही चम्मच लेना है, सिर्फ़ आपको अपने फेस के लिए बनाना है तो एक चम्मच लेना है। और इसको बना करके ना ही रखो, आपको जितना यूज़ करना है आप उतना ही बना लो। लेकिन अगर बीच का भी पार्ट्स आ जा रहा है थोड़ा बहुत तो कोई बात नहीं। तो आपको लेना है एक चम्मच येलो वाली एग की जर्दी और इसको हम अच्छे से फेंट लेंगे। एक ही चम्मच लेना है तो मैंने ये येलो वाला और थोड़ा सा इस ये वाला पार्ट ले लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फेंट लेंगे। अब जो हम इसमें दूसरी चीज़ डालते हैं गाइस, वो डालते हैं शहद। शहद आपको पता है हनी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। स्किन को टाइट करता है, ब्राइट करता है, स्किन को मॉइस्चराइज करता है। अगर आप एग नहीं लगाते हो तो आप हनी भी लगा सकते हो। तो आप हनी भी डायरेक्ट अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर सकते हो। हनी आपकी स्किन को टाइट करता है, मॉइस्चराइज करता है, फाइन लाइन्स रिंकल्स को दूर करता है। एग भी आपकी स्किन को टाइट करता है, ब्राइट करता है। एग में काफ़ी सारे विटामिन होते हैं जो आपकी स्किन को बहुत ही ज़्यादा यूथफुल रखते हैं, ब्राइटन करते हैं। तो सिर्फ़ हमको दो ही इंग्रेडिएंट चाहिए। अब हम इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद इसको कैसे लगाना है अब मैं आपको बताती हूँ। ये बन करके तैयार हो गया है और इसको सिर्फ़ मैंने एक ही बार के लिए बनाया है क्योंकि इसको बना करके नहीं रखना है। अब हम क्या करेंगे, अपने बालों को मैं कर लूँगी इस तरह से ऊपर और बिंदिया को इस तरह से हटा दूँगी। ये फेस मास्क गजब का काम करता है आपकी स्किन पर। तो हम इसको इस तरह से ही पूरे फेस पे लगा देंगे और बहुत ही जल्दी ये ड्राई भी होता है। तो आपका जितना है ना, मैं आपको बताती जा रही हूँ कैसे आपको लगाना है। पूरे फेस पे हम इस तरह से तो एक परत लगा लेंगे, है ना, ये देखिए। और इसको हम आंख के नीचे भी लगा लेंगे क्योंकि आंख के नीचे फाइन लाइन्स रिंकल्स जल्दी पड़ती हैं, तो हम इसको आंख के नीचे भी अप्लाई कर लेंगे अच्छे से। और जब भी हम कोई मास्क लगाते हैं ना तो इस तरह से हमको लगाना है, डाउन करके नहीं लगाना है। तो इस तरह से मैंने पूरे फेस पे लगा लिया है। अब हम इसको ना सूखने देंगे, है ना। जब ये सूख जाएगा, थोड़ी सी देर में ये सूख जाएगा। सूखने के बाद हम क्या करेंगे, सूखने के बाद जैसे ये थोड़ा सा सूखने लगेगा, फिर हम थोड़ा सा लेंगे और फिर हम इसी के ऊपर एक बार अप्लाई कर देंगे। ऐसा आप एक दो बार करो, जब ये आपका थोड़ा सा सूखने लगे फिर एक बार आप एक इसकी परत इस तरह से लगा लो। तो आपका ये 10-15 मिनट तक पूरे फेस पे लगा रहना चाहिए मास्क। और ये देखिए मैंने फिर से इसको अप्लाई कर लिया है। अब हम इसको सूखने देंगे। यह आपकी स्किन को बहुत ही ज्यादा गाइस ब्राइट करता है, स्किन को टाइट करता है। फाइन लाइंस रिंकल्स आपको पहली बार के यूज में ही आपको इसके काफी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो मैंने फिर से इसको लगा लिया। इसको आप फेस पे, नेक पे, हाथों पे कहीं भी लगा सकते हो। हाथों में भी तो फाइन लाइंस रिंकल्स पड़ जाते हैं ना, वहां भी आप इसको अप्लाई कर सकते हो। तो मैंने पूरे फेस पे इसको अप्लाई कर लिया है, दो बार लगा लिया है, मतलब टू कोट लगा लिए हैं, डबल कोट कर लिया है। अगर आपको फिर से लगता है कि आपका ये तुरंत सूखने लगा है तो आप एक कोट फिर से कर लो, ये थोड़ी देर गीला बना रहेगा। अभी मेरा काफी सारा बच गया है, इसको मैं गर्दन पे लगा लूंगी, हाथों में लगा लूंगी।
तो बस ये सूख जाए, फिर मैं आपको इसका रिजल्ट दिखाती हूँ।
तो फ्रेंड्स, इसको मैंने 10-15 मिनट अपने पूरे चेहरे पे लगाया है। ये काफ़ी ज़्यादा टाइट हो गया है। अब इसको मैं क्लीन करके आती हूँ। तो नॉर्मल पानी से ही हम इसको क्लीन करते हैं। क्लीन करके इसका रिज़ल्ट आपके साथ शेयर करते हैं।
तो ये मैंने फेस को नॉर्मल पानी से क्लीन कर लिया है। वाओ, आपको ना इसके रिजल्ट ना एक ही बार में दिखेगा। आपको ऐसा लगेगा ना आपकी स्किन बहुत ज़्यादा टाइट सी हो गई, फाइन लाइन्स रिंकल्स जाएंगे, स्किन टाइट हो जाएगी। और ऐसा नहीं है कि इस जो पैक है इसको बड़ी एज वाले लगाएं, इसको छोटी एज के भी लोग लगा सकते हैं। एग हर किसी को फायदा करता है। तो ये देखिए, ये जरूरी नहीं है कि स्किन से फाइन लाइन्स रिंकल्स को दूर करने हैं तभी आपको ये फेस मास्क लगाना है। आप ऐसे भी लगा सकते हो, आपकी स्किन को ग्लो देगा, स्किन को टाइट करेगा, ब्राइट करेगा। तो आप देख सकते हो मेरी स्किन काफी ज्यादा टाइट सी फील हो रही है, बहुत ज्यादा ग्लो भी आ गया है इसके ऊपर ना। इसके बाद आप अपना मन चाहा जो भी मॉइस्चराइजिंग लोशन है आप जो भी लगाते हो वो आप अप्लाई कर लो। कुछ भी नहीं है तो आप रोज वाटर भी लगा सकते हो या फिर आप एलोवेरा जेल लगा सकते हो। इसके बाद हम अपना जो भी मॉइस्चराइजिंग लोशन लगाते हैं वो हम लगा लेंगे। इसके बाद आप हल्का सा लाइट सा भी मेकअप करते हो ना तो आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लोई सी और आपको मेकअप करने की ज़्यादा ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और आपका फेस काफ़ी ज़्यादा ग्लोई ग्लोई हो जाएगा। आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you, take care, अपना ध्यान रखिएगा।